Good morning friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं 4 December की हिंदू Editorial Vocabulary का। पहला हमारा वर्ड था पेट्यूलेंस। पेट्यूलेंस यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। पेट्यूलेंस का मतलब होता है किसी से किस तरह की कोई बदमिजाजी करना, कोई चिड़चिड़ापन, इस तरह से कोई एक्टिविटी करना, चिड़चिड़ापन होना, झल्लाहट होना किसी चीज़ के लिए, उसे बोला जाता है petulance. Petulance is unreasonable, childish, bad temper over something unimportant, that is called petulance. Synonyms आप देख सकते हैं इरिटेबिलिटी, टेम्पर, इरिटेशन और मूडीनेस। एंटोनिम्स है एफेबिलिटी, लव, सोशेबिलिटी और एमनिटी। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, his petulance made her impatient. किसी व्यक्ति की बात हो रही कि उसकी जो, अ, झल्लाहट थी, इस तरह की वो बदमिजाजी थी, उसने उस लड़की को क्या बना दिया, बिल्कुल से एकदम गुस्सैल बना दिया, गुस्से से उसको भर दिया, लड़की को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया उसकी पेट्यूलेंस पे। अगला हमारा शब्द है पीक। पीक यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है, न्यू वर्ड है, नोट कर लीजिएगा। पीक का मतलब होता है किसी से हम नाराज हैं, मनमुटाव होना या अपनी खीज, खीज जाहिर करना, नाराजगी या मनमुटाव, उसे बोला जाएगा pique. Pique is the feeling of annoyance you have when you think someone has not treated you properly. Synonyms देख लीजिए, एंगर, इरिटेट, अनॉय और रिजेंटमेंट। एंटोनिम्स है डिलाइट, हैप्पीनेस, प्लीज, चीयर और जॉय। एग्जाम्पल देख लीजिए, mummy had got over her pique at Susan's refusal to accept the job. कि जब सुसन्स ने रिफ्यूज़ किया जॉब को एक्सेप्ट करना, उसने मना कर दिया, जॉब का ऑफर था कोई, उसने रिफ्यूज़ कर दिया, ठुकरा दिया, तो फिर मम्मी का जो मनमुटाव था, किसी तरह की जो नाराज़गी थी वो दूर हो दूर हो गई थी उस, उसके कारण, क्योंकि उसने जॉब करने से जो है वो मना कर दिया था, एक्सेप्ट वो नहीं की। अगला हमारा शब्द है कॉग्निजेंस। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉग्निजेंस का मतलब होता है किसी बात का हमारी नॉलेज में होना, जानकारी में होना, संज्ञान लेना किसी बात का, उसे बोला जाएगा कॉग्निजेंस। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं अवेयरनेस, नॉलेज, रिकॉग्निशन और परसेप्शन। एंटोनिम्स इग्नोरेंस, क्रेजीनेस, डिसरिगार्ड और नेग्लेक्ट। एग्जाम्पल देख लीजिए, I possess a cognizance of my sins. Sins का मतलब होता है जो अपराध या किसी तरह की कोई भूल चूक हुई है, तो, अ, कोई अपोज कर रहा है, ये मान रहा है कि जो मैंने सारे गुनाह किए उससे मैं भली-भांति परिचित हूँ, उसकी मुझे जानकारी है। अगला हमारा शब्द है आफ्टरमैथ। आफ्टरमैथ यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। आफ्टरमैथ का मतलब होता है कोई इवेंट, कोई घटना घटी है तो उसके घटने के बाद जो होने वाले परिणाम होते हैं उन्हें बोला जाता है आफ्टरमैथ। किसी महत्वपूर्ण या प्रिय घटना का परिणाम, that is called aftermath. A situation that is the result of an important और अनप्लेजेंट। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं कॉन्सिक्वेंस, इफेक्ट, आउटकम और वेक। एंटोनिम्स एंटीसीडेंट, कॉज, प्रोलॉग और रीजन। एग्जाम्पल देख लीजिए, द डेनिजन्स। डेनिजन्स मैंने हाईलाइट किया है। डेनिजन्स का मतलब होता है नागरिक, जैसे सिटीजन होता है, तो वैसे ही आप याद रख लीजिएगा denizens. The denizens of Mumbai showed resilience in the aftermath of heavy floods. कि जब मुंबई में बहुत ज़्यादा हैवी, बहुत ज़्यादा मतलब फ्लड से जो है बहुत ज़्यादा तबाही हो गई थी, तब भी वहाँ के नागरिकों ने जो है वो रेजिलियंस रखा, उसको ओवरकम करने की क्षमता उन्होंने दिखाई, रखी। अगला हमारा शब्द है सिनिस्टर। यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सिनिस्टर का मतलब होता है ऐसी कोई चीज़ जो बेहद डरावनी हो, अशुभ होना, अमंगल सूचक होना, उसे बोला जाता है सिनिस्टर। सीमिंग इविल और dangerous, making you feel that something bad will happen. Synonyms आप देख सकते हैं ऑमिनस, थ्रेटनिंग, इविल और विकेड। एंटोनिम्स है गुड, बेनेवोलेंट, बिनाइंग और एस्पिशियस। एग्जाम्पल देख लीजिए, there is something sinister about him, he frightens me. किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि उसके बारे में कुछ ना कुछ तो कुछ अशुभ है या अमंगल सूचक है, उसने मुझे बिल्कुल ही फ्राइटन्स कर दिया, बिल्कुल ही उसने उससे मुझे डर लग गया, उसने मुझे डरा दिया। अगला हमारा शब्द है कॉन्स्पिरेसी। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ। कॉन्स्पिरेसी का मतलब होता है किसी तरह के किसी के खिलाफ किसी तरह की प्लॉटिंग करना, मतलब साजिश करना, षड्यंत्र रचना, किसी तरह की चाल चलना, उसे बोला जाता है conspiracy. Conspiracy is secret planning by group of people to do something illegal. Synonyms आप देख सकते हैं प्लॉट, इंट्रीग, स्कीम और कबाल। एंटोनिम्स है ट्रूथ, ऑनेस्टी, फेथफुलनेस और राइटियसनेस। एग्जाम्पल देख लीजिए, no force, no conspiracy can keep these people in slavery. किन्हीं लोगों की बात हो रही है कि किसी भी तरह की कोई ताकत या किसी भी तरह का कोई षड्यंत्र जो है इन्हें दास्ताबे स्लेवरी में नहीं रख सकता है। अगला हमारा शब्द है प्रॉब। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। प्रॉब का मतलब होता है किसी चीज के बारे में इन्वेस्टिगेशन करना, जांच पड़ताल करना, उसे बोला जाएगा probe. If you probe into something, you ask questions or try to discover facts about it. That is called probe. Synonyms आप देख सकते हैं इन्वेस्टिगेट, एग्जामिन, स्टडी और एक्सप्लोर। एंटोनिम्स एब्सर्ड, बेसिस, डेफिशिएंट और डिनाइल। एग्जाम्पल देख लीजिए, the newspapers are now probing into the president's past. तो जो अखबार है, जो न्यूज़पेपर्स हैं, प्रेसिडेंट के पास्ट के बारे में वो जांच पड़ताल कर रहे हैं, खोजबीन वो कर रहे हैं। अगला हमारा शब्द है सकम्ड। यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। सकम्ड का मतलब होता है किसी भी चीज़ से हार मान लेना, दम तोड़ देना या परास्त हो जाना, उसे बोला जाएगा succumbed. To stop fighting against something that is called succumbed, मतलब संघर्ष करना ही छोड़ देना। सिनोनिम्स आप देख सकते हैं डाइड, सरेंडर्ड, सबमिटेड और डिजीज्ड। एंटोनिम्स है सर्वाइव्ड, रेजिस्टेड, एंड्योर्ड और डिफाई। एग्जाम्पल देख लीजिए, don't succumb succumb to the temptation to have just one cigarette. किसी बुरी लत की बात की जा रही है, सिगरेट की बात की जा रही है, और टेम्पटेशन का मतलब होता है uh, मतलब आकर्षित होना किसी के प्रति, मतलब लाभ, लोभ ही एक किस्म का बोल सकते हैं आप कि एक सिगरेट के लोभ में जो आके आप हार मत मान लेना, कि लत पड़ने की सेंस में बात कही गई है कि एक सिगरेट पीने के लोभ में आके तुम हार मान लोगे, इससे बुरी आदत से तुम क्या कर लोगे, हार मान लोगे, परास्त हो जाओगे।
अगला हमारा शब्द है एग्जैसरबेट, यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एग्जैसरबेट का मतलब होता है कोई भी स्थिति पहले ही कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, कोई स्थिति पहले ही खराब है तो उसको और ज़्यादा बिगाड़ देना, और ज़्यादा प्रॉब्लम का बद से बदतर हो जाना किसी चीज़ का, उसे बोला जाता है exacerbate. If something exacerbates a problem और bad situation it makes it worse. Synonyms आप देख सकते हैं वर्सन, एग्रावेट, इंटेंसिफाई और इन्फ्लेम। एंटोनिम्स इम्प्रूव, बेटर, हेल्प और एलिविएट। एग्जाम्पल देख लीजिए, if management forces its view it will only exacerbate the conflict with the labour union. Management, top level management की बात की जा रही है कि अपने वो विचारों को अगर थोपेगी लेबर यूनियन पर तो ये मतलब जो कन्फ्लिक्ट है, जो पहले से ही स्थिति खराब चल रही है, कन्फ्लिक्ट दोनों के बीच में चल रहा है, उसको और ज़्यादा वो एग्जैसरबेट हो जाएगा और ज़्यादा स्थिति बिगड़ जाएगी। अगला हमारा शब्द है take heed of. Take heed of यहाँ पे फ्रेज की तरह यूज़ हुआ है। ये सिर्फ हीड जो ये वर्ड है ये सिंगल भी यूज़ होता है, एडिटोरियल में हुआ था ये पूरा तो मैंने पूरा ही ले लिया। ये फ्रेज की तरह यूज़ होता है वर्ड। इसका मतलब होता है ध्यान देना किसी चीज़ के ऊपर पूरी तरह से, उसे बोला जाता है take heed of. If you heed someone's advice और warning, you pay attention to it and do what they suggest, that is called take heed of. Synonyms आप देख सकते हैं ऑब्जर्व, नोटिस, ओबे और अटेंशन। एंटोनिम्स इग्नोर, नेग्लेक्ट, डिसरिगार्ड और ओवरलुक। एग्जाम्पल देख लीजिए, but few at the conference in London last week heeded his warning. किसी व्यक्ति की बात की जा रही है कि लंदन की कोई सभा हुई है, कॉन्फ्रेंस हुई है, तो उसमें जो उस व्यक्ति ने वार्निंग दी थी, कुछ ही लोगों ने उस पर ध्यान दिया, कुछ ही लोगों ने उसकी तरफ जो उसकी वार्निंग थी उसे माना या ध्यान दिया। अगला हमारा शब्द है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोक्यूशन। इलेक्ट्रोक्यूशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है, ये सेकेंड एडिटोरियल है और ये फर्स्ट वर्ड है इसका। सेकेंड एडिटोरियल में सिर्फ दो तीन ही वर्ड थे। इलेक्ट्रोक्यूशन का मतलब होता है बिजली, बिजली के झटका लगता है किसी को तो उससे उसकी मृत्यु हो जाना, मतलब इलेक्ट्रिक शॉक से कोई किसी चीज़ की मृत्यु हो जाना। यहाँ पे एलिफेंट की बात की जा रही थी तो इस कंटेक्स्ट में ये वर्ड यूज हुआ था electrocution. Killing by electric shock is called electrocution. Synonyms आप देख सकते हैं burning, chair, decapitation, shooting. Antonym से काम और कोल्ड। एग्जाम्पल देख लीजिए, this will help prevent the possibility of electrocution. कि किसी चीज़ की बात हो रही है कि ये बचाएगा हमें बिजली के झटका लगाने से, ही हमारी सुरक्षा करेगा, बिजली का झटका ना लगे, बिजली से मृत्यु ना हो, इससे ये हमें प्रिवेंट करेगा, बचाएगा। अगला हमारा शब्द है पोचिंग। यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। ये पोचिंग चार तारीख के the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। पोचिंग का मतलब होता है अवैध रूप से शिकार करना या जंगली जानवरों का इलीगल तौर पे मारा जाना, शिकार करना, that is called poaching.
If someone poaches fish, animals or birds, they illegally catch them on someone else's property is called poaching. Synonyms आप देख सकते हैं रोस्टिंग, स्टील, थेफ्ट और स्मगलिंग। एंटोनिम्स है फ्रिजिड, फ्रीजिंग और बेटर। एग्जाम्पल देख लीजिए, सभी को पता है, एग्जाम्पल मैंने थोड़ा पॉपुलर सा दिया है। Actor Salman Khan has been found guilty in the black buck poaching case. तो ये राजस्थान का एक केस था, सलमान खान के ऊपर ये आरोप लगा था कि उन्हें आरोप भी लगा था और केस बहुत समय से केस भी चला था। तो एग्जाम्पल मैंने इसी का दिया है कि उन्हें गिल्टी फाउंड, उन्हें दोषी करार दिया गया था इस केस में, जो काला हिरण शिकार का जो केस था उसके शिकार के मामले में उन्हें दोषी करार दिया गया। तो ये वर्ड चार तारीख की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.